हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel electrical hub में। आज हम ये मॉडल नंबर 1755 इसका मॉडल है, ये आप देख सकते हैं आईवा की है, ये 1755 मॉडल है। इस पर हम आज ये यूनिवर्सल कार्ड, इसका बोर्ड ख़राब हो गया है तो हम इस पर एक यूनिवर्सल कार्ड इंस्टॉलेशन करेंगे। इस कार्ड के बारे में अगर कुछ जानकारी आपको लेनी है, इसका रिव्यू देखना है या इसके वोल्टेज कनेक्शन या आपका कार्ड डेड हो गया है या कोई वोल्टेज सप्लाई नहीं बन रही है, तो उसका लिंक मैं वीडियो का मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उस पर जा सकते हैं, वीडियो को देख लें। तो सबसे पहले हम इस टीवी को खोल लेते हैं। तो हम इसको अब खोल लेते हैं। इसमें इधर पेंच लगे हुए हैं, हम पेंच खोल लेते हैं फ़िलहाल। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आपको कोई पूछना हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।
इस पर बड़े सावधानी से काम करें। ये आपका पैनल नंबर है, ये आप देख सकते हैं M170E5, ये आपका पैनल नंबर हो गया। ये आपके जो बैकलाइट के कनेक्टर हैं वो हो गया। इस पर बैकलाइट है, ये आप ये देख रहे हैं बैकलाइट का कार्ड इसमें ये यहाँ पर है ही। ये फ्रंट पैनल हो गया, स्पीकर हो गया और ये LVDS का कनेक्टर हो गया। तो फ़िलहाल मैं एक बार इसको उठा के इसका LVDS connector निकाल लेता हूँ बाहर, और ये हमने इसे यहाँ कर लिया सेट। तो दोस्तों इसको इंस्टॉलेशन करने से पहले हम इसके मैचिंग करेंगे इसके साथ कि हमारे जो इसके LVDS के कनेक्टर हैं ये कितने वोल्ट का पैनल है वो सब हम चेक कर लेंगे। उसके बाद इसको इसमें फिट करेंगे। हम पहले इसका ये निकाल लेते हैं LVDS का पत्ता, इसकी पन्नी ओपन करके। ये हैं, अगर आप देख सकते हैं तो इस पर आपके ये लिखे हुए भी हैं। इसकी डाटा शीट आपको निकालने की ज़रूरत भी नहीं है। ये आपके लिखे हुए हैं 0 minus 0 plus 1 minus 1 plus 2 minus 2 plus 3 clock minus clock plus 3 minus 3 plus, और उसके बाद लिखा है ये 0 माइनस 0 प्लस। ये ऑड और इवन पे हैं, तो हम इसी पे ही इसको चेक करेंगे। और यहाँ पे लिखा भी है, इसकी वोल्टेजेस भी लिखी हुई है, वोल्टेज 5 वोल्ट इन लिखा है। तो ये हमको जो जानकारी मिलनी थी वो हमें मिल गई है कि ये हमारा 5 वोल्ट का पैनल है और जो कनेक्शन है हमारे यहाँ से शुरू है इस साइड से, ये 0 माइनस 0 प्लस 1 माइनस 1 प्लस। और जो हमने इस बोर्ड को इस पर फिट करना है तो इस पर भी हम चेक करेंगे कि हमारा जो कनेक्शन है वो किस साइड है। तो हम इसमें LVDS का कनेक्टर लगाते हैं। ये हमारा लग गया LVDS का कनेक्टर। इस साइड हमारा पॉजिटिव है और जो 0 माइनस 0 प्लस है वो इस साइड से शुरू है। और जो हमारा ये है, इस पहले तो हम इसको 5 वोल्ट में सिलेक्ट करेंगे, ये देख लेते हैं कि 5 वोल्ट में है या नहीं है। तो इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको ये बता रखा है, ये इधर 12 वोल्ट है, इधर 5 वोल्ट है और थोड़ा आगे 3.3 वोल्ट है। तो हम इस पर हमारा 5 वोल्ट का panal है तो ये 5 वोल्ट पे ही जंपर लगा हुआ है। तो हमने ये 5 वोल्ट पे जंपर लगा रखा है, तो जंपर तो लग गया हमारा। अब हम इस पर इन करेंगे, ये इन हो गया। उसके बाद हम देखेंगे कि पॉजिटिव वोल्टेज हमारा इधर ही है। हाँ, ये VCC, हमारे VCC है, NC और ग्राउंड। तो हम इस पर इसको मैच करवाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे आपका डॉट भी दिए रहता है इस तरफ ही आप देख रहे हैं, यहाँ से हमारा शुरू है। आप इधर 5 वोल्ट इन कर सकते हैं। तो आप देखें इसमें दोनों पिन हमारी ये VCC हैं, ये दोनों पिन हमारी ऊपर की VCC है, तो हमारा रेड वायर लगी है, ये सही है। उसके बाद दोनों पिन हमारे NC हैं, तो एक पर रेड लगी है और NC है, तो हम यहाँ से इसको हटा देंगे, यानी अगर ना भी हटाएं तो ये not connected है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। उसके बाद हमारा इस तरफ वाले में कोई कनेक्शन नहीं है, उस साइड का एक ग्राउंड है, तो हमारा इस तरफ वाला पिन ग्राउंड है, ये इस तरफ वाला पिन हमारा ग्राउंड है। और उसके बाद हमारे जो कनेक्शन है ये 0 माइनस 0 प्लस 1 माइनस 1 प्लस 2 माइनस 2 plus ground, और ये क्लॉक LVDS minus plus, और हमारे ये Clock minus clock plus 3 minus 3 plus. यहाँ से देख लें आप, ये 0 minus 0 plus 1 minus 1 plus 2 minus 2 plus ground है। फिर उसके बाद ये क्लॉक माइनस क्लॉक प्लस और 3 माइनस 3 प्लस। आपको सिर्फ इतने ही पेयर चाहिए और कनेक्शन के लिए। तो हम पहले क्या करेंगे, इसका ग्राउंड, तो इसकी जो ये ग्राउंड है ये वाला, हम देखते हैं कि अगर यहाँ पे ग्राउंड आ रहा है तो हम कोई से भी एक पिन पे ग्राउंड दे देंगे। अगर हमारा इस पिन पे ग्राउंड आता है ये, अगर हमारा पीछे भी इस पिन पर अगर ग्राउंड लगा हुआ है ये पिन पे, तो हमारा ये ठीक होगा। फिर हमें ग्राउंड यहाँ देने की ज़रूरत नहीं है। इस वाले पे जो ये ग्राउंड लिखा है हमें यहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ग्राउंड सब एक ही साथ मिले होते हैं, तो इसी ग्राउंड से हमारा काम चल जाएगा। तो हम देखते हैं यहाँ से कितने पिन बना रही है, 1 2 3 4 5 6 7। सातवें पे हमारा ग्राउंड है, तो हम यहाँ चेक कर लेते हैं कि सातवें पे है हमारा ग्राउंड, 1 2 3 4 5 6 7। तो हमारा ये बिल्कुल सही है, हमारा ये सातवें पे ही ग्राउंड है। तो सातवें पे हमारा ग्राउंड है। उसके बाद हम जो ये वाली लेयर है, इसको हम लेयर को, ये हमारी 0 माइनस 0 प्लस वाली है, इस पे जो प्लस है वो आपका ब्लू वाला वायर है और वाइट वाला है माइनस। 0 माइनस है जो वाइट वाला है और जो ब्लू वाला है वो है पॉजिटिव। ये आप देख सकते हैं ये। तो मैं इस वाले को ट्रेस करता हूँ, अगर ये मेरा इधर वही कनेक्शन अगर इधर, ये इधर 0 माइनस 0 प्लस के साथ अटैच है, तो ये मेरे को इसके ये जो LVDS cable है इस पर कोई भी वायर को बदलने की ज़रूरत नहीं है। अगर मेरे उसके साथ नहीं अटैच हैं तो फिर बदलने की ज़रूरत है। तो मैं इसको यहाँ से ऐसे खींच करके, इसको खींच करके चेक कर लेता हूँ कि मेरा यही है या कौन सा है। मैं मीटर से एक बार चेक कर लेता हूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ।
कुछ कर दूँ वीडियो।
मीटर का हो गया, मीटर तो वहाँ है। तो इस टाइम पे मेरा मीटर कहीं और है काम पे, तो मैं ऐसे ही आइडिया लूँगा क्योंकि मीटर है नहीं मेरे पास इस टाइम, कि ये वाली वायर उसी पे गई है या नहीं गई है करके। तो मैं इसको थोड़ा लूज कर लेता हूँ पहले, ये मैं ऐसे लूज कर लेता हूँ और उसके बाद खींच के देखता हूँ।
ये इधर से हमारा ये वाला वायर आना चाहिए फर्स्ट वाला। अगर ये इसी के साथ अटैच है तो ये हमारा ये इधर से ये 0 - 0 प्लस है और इधर से ये वाला है। अगर ये एक साथ अटैच हैं तो हमारा ये बिल्कुल सही है। तो मैं ये इसको खींच रहा हूँ तो ये यही वाली वायर खींच रही है। आप इसको नोटिस कर सकते हैं कि मैं जब भी इसे खींचता हूँ तो यही वाली वायर मेरी खींच रही है। ये मैं इसको यहाँ से खींचता हूँ, ये यानी ये मेरा जो 0 - 0 प्लस है वो मेरा यहाँ लगा हुआ है। तो मैं इस कार्ड को, मुझे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरा फिट है पूरी तरीके से। अब मैं क्या करूँगा, इस पर जो इधर जो हमारी बैकलाइट के कनेक्शन है, मैं इसका कनेक्शन इस पर कर देता हूँ। इसको थोड़ा आगे बढ़ा के ये मेरे कनेक्शन हो गए हैं। उसके बाद मैं इस पर ये बैकलाइट वाला पत्ता भी लगा दिया और ये फ्रंट पैनल भी लगा दिया और ये है मेरे स्पीकर के, इसको भी लगा दिया। तो ये मैंने अब टोटली कनेक्शन कर दिए हैं। अब मुझे चाहिए पावर सप्लाई। पावर सप्लाई के बाद ये मेरा चालू हो जाएगा। मैं पावर सप्लाई लाता हूँ। ये मेरी पावर सप्लाई है, आप देख सकते हैं 12 वोल्ट 3.3 एम्पियर की पावर सप्लाई। अब मैं इसके कनेक्शन कर लेता हूँ, उसके बाद इसको चालू करूँगा।
मेरे इस पर 12 वोल्ट आ चुके हैं। अब मैं इसके नीचे इसको रख लेता हूँ ये, और यहाँ से करता हूँ इसकी पावर सप्लाई कनेक्ट। ये मैंने पावर सप्लाई कनेक्ट कर दिया है, ये मैंने कनेक्ट कर दिया। उसके बाद अब मैं पावर चालू करता हूँ। उसके बाद मैंने पावर दे दिया है, ये हमारी पावर इंडिकेशन ऑन हो गई है। अब मैं इसको स्टैंड बाई रिलीज करता हूँ। ये हमारी रिलीज हो गई। अब हम इसके पैनल पर देखते हैं कुछ देखने को मिला क्या हमें। तो यहाँ हमें कुछ लाइटिंग वाइटिंग देखने को नहीं मिली। तो हम इसको ऊपर करते हैं, अपने इन्वर्टर कार्ड में देखते हैं हम क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो मेरे को यहाँ दिखाई दे रहा है, मैं पावर बंद करता हूँ। आप देख सकते हो इसकी जो इन्वर्टर कार्ड की आईसी है ये यहाँ पर ये बर्न हो चुकी है और मुझे एक कैपेसिटर भी बर्न लग रहा है ये। तो मेरा ये इन्वर्टर कार्ड ख़राब हो चुका है इसका। तो मैं करूँगा क्या, सिंपली अब मैं इसका जैक ओपन कर देता हूँ और जो भी ये इन्वर्टर कार्ड है इसको मैं रिमूव करता हूँ।
मैंने ये कार्ड रिमूव कर दिया, तो मेरा ये कार्ड ख़राब है तो इस कार्ड को मैं साइड में रखता हूँ। मेरे पे एक और कार्ड है ये। अब मैं इस वाले कार्ड को कनेक्ट करूँगा। ये मैंने कनेक्ट कर दिया और इसको मैं यहाँ कनेक्ट कर देता हूँ ऐसे, और मैं इसको दे रहा, इसका मेरा ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव है, ये ग्रीन वाला बैकलाइट ऑन है। तो मैं देखता हूँ इसका पॉजिटिव, ये जैक मेरा जाएगा ऐसे, तो मैं इसके पीछे देख लेता हूँ। इस पर मेरे स्टार्टिंग में 12 वोल्ट हैं, 12 वोल्ट हैं, ऑन है, एडजस्ट है, ग्राउंड है। तो मेरे इधर से दो पिन बैकलाइट ऑन, वो 12 वोल्ट पॉजिटिव है, तो मैं इसको ऐसे डालता हूँ। तो मेरा ये पहला पिन 12 वोल्ट पॉजिटिव, दूसरा वाला खाली करा है मैंने, वो 12 वोल्ट पॉजिटिव, फिर ऑन सिग्नल था, उसके बाद एडजस्ट था, फिर ग्राउंड और फिर एक पिन और ग्राउंड, तो मैंने वो छोड़ दिया है ग्राउंड। ये यानी पहला रेड वाला मेरा 12 वोल्ट है, सेकंड वाला भी 12 वोल्ट है, थर्ड वाला ऑन है, फोर्थ वाला एडजस्ट है, फिर ग्राउंड है, फिर ग्राउंड है। तो मैंने ये इसको कनेक्ट कर दिया। अब मैं उसके बाद पैनल को पहले सुलटा रख लेता हूँ। पैनल मैंने अलग कर लिया है। ये पैनल को मैंने सुलटा रख लिया।
इसमें आप ध्यान करेंगे, अगर आप उल्टा जैक डालेंगे तो ये डलेगा भी नहीं, आपका सुल्टा ही जैक डलेगा। अगर आप पलटा के डालेंगे तो ये जैक आपके नहीं डलेंगे। ये मेरा हो गया। उसके बाद मैं इसको रखता हूँ यहाँ। ये मेरा LVDS का पत्ता हो गया। ये जो आया हुआ है इधर से मैंने यहाँ दबा दिया, इसको कनेक्ट हो गया ये। अब उसके बाद इधर से मैं ये पावर दे दूँगा सप्लाई, ये मैंने पावर सप्लाई दे दिया। उसके बाद इसको मैं रख लेता हूँ थोड़ा इधर को। ये मेरा पूरा सेटअप हो गया है, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा दूँ, ये मेरा बैकलाइट का कनेक्टर था, ये मैंने बैकलाइट पे दे दिया। और जो अंदर से बैकलाइट की वायरें आई हैं, ये इसको मैंने यहाँ जोड़ दिया है। ये हमारा ड्राइवर कार्ड ख़राब था, ये पहले वाला है जो ये इसकी जो आईसी शॉर्ट हुई थी ये ख़राब है। बाकी ये हमारा यूनिवर्सल कार्ड है, 5 वोल्ट का panal है तो 5 वोल्ट पे इसको सिलेक्ट किया है। इस तरफ वाली पिन 12 वोल्ट होती है, इसका ज़रूर ख्याल रखें। और उसके बाद इसको मैं यहाँ ऐसे कर लेता हूँ ताकि ये लोहे पर शॉर्ट ना हो। मैंने पेपर डाल दिया। अब मैं इसको ऑन करता हूँ। ये मैंने ऑन किया तो हमारी ये लाइट ग्लो हो रही है, ये बैक लाइट भी जल गई डायरेक्ट, और वो हो गया। अब मैं इसको ऑन करता हूँ, ये हमारी ग्रीन हो गई और ये हमारा टीवी ओके हो गया। अब आप इसमें ये देख सकते हैं कि हमारा ये पूरा स्क्रीन एक साइड को भागा हुआ है, इधर साइड को, ये इधर साइड को पूरी स्क्रीन इधर साइड को भागी है। आप ये टेक्स्ट देख सकते हैं, ये हमारा आधा कटा हुआ आ रहा है और इधर हमारी जगह बची हुई है। ये पूरी स्क्रीन इधर भागी हुई है। इसको हम सर्विस मोड से पूरा क्लियर कर लेंगे इस वाले फॉल्ट को। और बाकी मैं इसमें भी हाथ लगा के देखता हूँ कि ये भी हमारी हीट उतनी नहीं हो रही है, यानी ये परफेक्ट काम हमारा हो चुका है। ये हमारी डिस्प्ले भी आ चुकी है। और बाकी मैं इसको फिट करके फिर आपको दिखा दूंगा।
दोस्तों ये मैंने टीवी को सेट कर लिया है। बाकी मैं इसके लिए आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका सर्विस मोड के लिए क्या क्या कोड होते हैं और इसकी जो एक साइड वाली दिक्कत है उसको हम कैसे कर सकते हैं। तो हमने ये सब अपनी अपनी जगह पे ही फिट हो रखे हैं इसके ये। तो बाकी ये हमारा टीवी ओके हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। अगर कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में।